आज ये एट कली का जो पेटिकोट है जो सारी के नीचे पहनते हैं उसकी कटिंग और सिलाई केसे करते हैं वो मैं दिखाऊंगी और इसमें मैंने सिंगल फ्रिल लगाई है अगर आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो फ्री में सब्सक्राइब है तो जल्दी से जाएए और सब्सक्राइब कर दीजिए और साथी साथ बेल आइकोन को भी दबा दीजिए जिससे कि आपको मेरी नए वीडियो की नोटिफिकेशन मिलती रहे अभी तो मैं आपको एसे कागज पे दिखाऊंगी के कैसे कटिंग करते है उपर कमर बेल्ट के लिए चार इंच का एज से पट्टा निकलना है और नीचे चार इंच का फ्रील के लिए निकलना है देखिए मैंने कागज पे एसे लाइन ड्रो कर लिए है उपर की लाइन है वो कमर बेल्ट के लिए है और नीचे की लाइन है वो फ्रील के लिए है उसको हम केची से काट लेंगे अब देखिए मैंने एसे कमर बेल्ट का पॉर्शन अलग कर लिया है और एसे नीचे फ्रील का भी पॉर्शन अलग कर लिया है अब वीच में जो बचा है उसको हम एसे 5 इच काट नाप लेंगे उदर से और यहां इधर से 5 इच का नाप लेंगे फिर उसको एसे केंची से काट लेंगे देखिए मैंने यह दोनों हिस्से को एसे अलग कर दिया है ऐसे आठ कली बनानी है अब यह एक पॉर्शन को एसे पकड़के इसे सिद्धा कर लेना है यह दोनों 5 इच वाले फाग है उसको एसे शाथ में रखना है फिर एसे बीच में सिलाई कर लेना है, जहां हमने वो जोइंट किया है, वहां ऐसे सिलाई कर देना है, फिर उसके उपर कमर बेल्ट लगा देना है, और नीचे ऐसे फ्रिल लगा देना है, देखिए मैंने कपड़े पे ऐसे कटिंग कर लिया है, ये कमर बेल्ट के लिए भी कपड़ा निकाला है, चार इंच का और ये आठ कली निकाली है, देखो, और ये नीचे लगाने के लिए फ्रिल भी मैंने निकाल ली है, अब ऐसे आठ कली को ऐसे सिलाई कर देंगे, इसे बीच में जो मैंने जगा रखी है, वो ऐसे जोइंट करने के लिए रखा है, उस पर सिलाई कर लेना है, उसक फिर एसे उपर सीलाई कर देना है अब ये फ्रिल को एसे रखना है देखिए और एसे नीचे सीलाई कर लेना है उसको एसे पलट देना है देखिए मैंने एक इसे बनाके रखा है देखो एसे यहां नीचे फ्रिल भी लगा दी है और इसे फ्रिल के नीचे भी एसे सीलाई कर लेना है मैंने और एक वीडियो रखी है पेटी कोट की उसमें मैंने ऐसे आठ कली और डबल फ्रिल लगाया है उसमें वो आप मेरी चेनल काविया जानी एंड कवन जानी पे जाके देख सकते हैं अगर आप एसे कटिंग और सिलाई सिखना चाहते हैं और आपने अभी तक मेरी चेनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से चाहिए और सब्सक्राइब कर दीजिए और हाँ घंटी के निसान को दबाना मत भूलना इसलिए मैं जब भी नई वीडियो रखू तो आपको सबसे पहले मिल जाए और कमेंट करके बताना कि आपको वीडियो कैसी लगी लाइक और सेर करना मत भूलना